विचित्र बीमारी से जूझ रहे आयांश की जिंदगी में नया मोड़ आ गया है। अभी तक बेटे की जान बचाने के लिए क्राउड फंडिंग से रुपये जुटा रहे आयांश के पिता आलोक सिंह जेल चले गए हैं। आलोक सिंह पर 10 साल पहले जालसाजी का मुकदमा दर्ज कराया गया था। इस मामले में रांची में सरेंडर करने के बाद आलोक को जेल भेज दिया गया है। आलोक पर गलत तरीके और झूठी जानकारी देकर बच्चों का मर्चेंट नेवी के कॉलेज में दाखिला दिलाने का आरोप है। आयांश को बीमारी से बचाने के लिए जिस इंजेक्शन की जरूरत है उसकी कीमत 16 करोड़ रुपए है। पिछले कुछ दिनों से बेटे के लिए आलोक ने पैसा जुटाने की मुहिम शुरू की तो उसका फायदा भी दिखा। छह करोड़ पिचासी लाख रुपए जमा भी हो गए। लेकिन अब आलोक के जेल जाने के बाद उस मुहिम को झटका लगता दिखाई दे रहा है। आलोक के खिलाफ रांची के पंडरा थाना में 2011 में जालसाजी का केस दर्ज हुआ था। करीब 10 साल बाद मामला तब सामने आया जब वह आयांश की जिंदगी को बचाने के लिए बड़े स्तर पर जन अभियान चला रहे थे। 10 साल पुराने मामले में आलोक ने रांची जाकर कोर्ट में सरेंडर कर दिया। वहां से उन्हें जेल भेज दिया गया। पटना स्थित घर पर बीमार आयांश समेत दो बच्चों को लेकर पत्नी नेहा सिंह इससे अकेले पड़ गई हैं। आपको बता दें कि बच्चे की बीमारी और पिता पर लगाए गए आरोपों का आपस में कोई लेना देना नहीं है। आयांश की बीमारी को लेकर लोगों की मदद अभी भी जारी है। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। खबरों से जुड़े रहने के लिए आप हमारी वेबसाइट या मोबाइल ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। कोरोना में अपना और अपने परिवार का पूरा ध्यान रखें। जय हिंद।